देखिए कितना कुरकुरा है ये।
हेलो दोस्तों, आज मैं बनाने जा रही हूँ bache hue chawal से टेस्टी और मज़ेदार नाश्ता। आप तो वीडियो की शुरुआत में देख ही चुके होंगे। ये एक कटोरी चावल है, पका हुआ चावल है ये। आइए, गाजर, एक गाजर, हरा धनिया, पत्ता गोभी, मिर्ची, हरी मिर्च दो है, अदरक, लहसुन एक एक चम्मच है अदरक और लहसुन। छोटे टुकड़े में मैं काट चुकी हूँ। दो हरी मिर्च है। चलिए हम इसी में सब डाल लेते हैं। और यहाँ लाल मिर्ची पाउडर है एक चम्मच और जीरा पाउडर है आधी चम्मच। और यहाँ हम चावल के आटा डाल रहे हैं, कम से कम चार चम्मच के करीब भर भर के चम्मच डाल रहे हैं। और ये चार चम्मच है। और इसे हम मिला लेंगे, उसके बाद हम नमक डालेंगे। देख लेंगे कितना मैश करने के बाद कितना जा रहा है, उसके हिसाब से नमक टेस्ट के हिसाब से डालें। और यहाँ हम चावल का आटा ले रहे हैं घोल बनाने के लिए दो चम्मच। इसमें हल्का नमक डालेंगे क्योंकि ये फीका ना लगे। ऐसे ही हम इसे घोल बना लेंगे। इसके जगह पर मैदा भी यूज कर सकते हैं। यहाँ पर घोल बन चुका है। अब इसे इतना ही ले करके हाथ में तेल लगा लें और इतना ले करके आप जो शेप देना चाहते हैं वो शेप दे सकते हैं। ऐसे हम ऐसे ही सब बना लेंगे। आप इसमें मैं यहाँ पर चावल के आटा यूज कर की हूँ और यहाँ पर आप इसमें बेसन भी यूज कर सकते हैं। चलिए अब हम इसे बना लेते हैं। ऐसे ही हम घोल में डुबा करके ब्रेड क्रम में लपेट ले। यह हमारा ब्राउन ब्रेड था, आप कोई भी ब्रेड ले सकते हैं। देखिए यहाँ पर मैं ऐसे ही सब बना लेती हूँ, बना करके दिखाऊंगी। ऐसे ही सारे ब्रेड में लपेट करके आप रख लें। आप कभी भी बना के रख सकते हैं। आप सुबह में बना सकते हैं तो शाम में फ्राई कर सकते हैं। आप इसे फ्रिज में रख सकते हो। जो पके हुए चावल के बना है तो ज़्यादा टाइम तक इसे नहीं रख सकते, एक दिन रख सकते हैं। हम अपने नाश्ते को ऐसे ही फ्राई कर लेंगे। ये दो से तीन मिनट में फ्राई होकर के तैयार हो जाता है। आइए इसे तेज़ ही गैस पे इसे फ्राई करें, क्योंकि कम करेंगे तो ये सारा तेल अपने अंदर सोख लेगा। ऐसे ही हम सब फ्राई कर लेते हैं। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करें। मिलती हूँ अगले वीडियो में नई रेसिपी के साथ। Thank you.